इंदोर की बांगंगा थानशेत्र में ब्रीज के पास बड़ा हाथसा हुआ है जिसमें एक क्रेन ने बाइक सवारों को रोन दिया है इस हाथसे में चार लोगों की मौके पर ही मौथ हो गई वहीं एक महिला गंभी रुप से घायल है उसको अस्पताल में भरती कराया गया है दुर घटना के बाद मौके पर लोगों की भारी भीड लग गई सुशना पर पुलीस ने शवो को पोस्ट माडम के लिए भिजवाया है दुर घटना बांगंगा शेत्र के भगत सीहनगर में ह जहां पूल से उतरते समय एक क्रेन ने पहले कार और रिक्षा को ठकर मारी फिर दो बाईक को रोनते हुए आगे निकल गई हाथसा इतना विभात से था कि दोनों बाईक क्रेन के नीचे आ गए करीब 50 मिटर तक क्रेन के साथ बाईक घिसरते रहे मारने वालों में तीन बच का थाना शेत्र में बाईक दुरघटना में नागरिको के असामाइक निधन पर गहन शोक व्यक्त किया हैं इन दौर से राजेंदर सुर्य बंशी की रिपोर्ट जेवर्व मुलत। बढ़का भराला ओर मेरी घर वाले थी एक छोटा लड़का रिठेश बत करतेश देश आरों यह तो यहीं दौर निज़र मैं ने मैं मेरका भी फोन आया ह्या तो में दोर्ड के आया सर मेरे घर के तो तीन ही थे दो बच्चे और एक ओरत थी और एक लड़की थी लड़की का नाम पी हुए और बच्चे का सरत है और बच्ची दच साल की यह लड़का चे साल का है और एक बड़ा लड़का सोना साल का है आपका नाम आपको नहीं हुए उनका पिता जी हुए पीच में मोटर साइकल वाले चल रहे थे इनको चड़ाते हुए बस को भी धक्का लगाते हुए यह आके इन्होंने बिरेट माश्ट आ रही थी तो बस वाले का आगे जड़ा सा थोड़े धीमी चल रही थी बीच में मोटर साइकल वाले चल रहे थे इनको चड़ाते हुए बस भी धक्का लगाते हुए यह आके इन्होंने भीए नगे जाखे वाले चल वाले उनको भी तो जाइल वाले हुए था यह फिस्वाला था रिख्षे वाले में सावारी ती वो इक आएल हुआ बच्चा भी इसमा यह बगत सिंग नगर बान लंगा वेंडर और इंडर चालक फरार हो गया यह इसके जानिकारी नहीं है यह जालक पर दिजो जाद हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगें टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुलें